हेलो बच्चों, तो देखिए आज हमने लास्ट एक्सरसाइज लास्ट दिन कंप्लीट कर ली है और आज है विविध उदाहरण के बारे में पढ़ना है, ठीक है। जितने भी विविध उदाहरण 28 से, उदाहरण नंबर 28 से लेकर 34 तक के हैं, तो ये सारे के सारे अभी करेंगे और उसके बाद फिर प्रश्नावली, हम जो विविध प्रश्नावली है वो होगी अगले डे स्टार्ट, यानी मंडे को, मंडे को होगी अगली क्लास, ठीक है। तो अभी कल और परसों आपको टाइम मिल जाएगा, तो इन दो दिनों में आपको जितना अभी तक पढ़ा रखा है ये पूरा रिवीजन करना है, क्योंकि जो विविध प्रश्नावली आएगी उसमें लगभग आ, सारे क्वेश्चन, यानी जितने भी क्वेश्चन हैं उसमें से शायद एक दो क्वेश्चनों को छोड़कर सारे क्वेश्चन वैसे ही होंगे जैसे अभी तक आपने पढ़े हैं। जितने एक दशमलव छः तक का हमने किया है, यानी छः प्रश्नावली हमने कर दी है, तो उन छः प्रश्नावली में जितने भी आपने क्वेश्चन अभी तक सीखे हैं उन सभी को एक बार रिवाइज कर लोगे तो ये सारे के सारे उदाहरण से लेकर आगे तक का जितना भी विविध प्रश्नावली जो आएगी पूरी हो जाएगी। क्योंकि देखो होता क्या है, आप लोग इलेवंथ में आए हो पहली बार, अभी टेंथ तक का ऐसा कुछ होता नहीं था विविध प्रश्नावली जैसा, विविध उदाहरण जैसा। तो ये क्या है कि सबसे पहले एक्सरसाइज शुरू होती हैं 1.1, 1.2, अब कितनी भी हो सकती हैं वो, हो सकता है किसी में दो ही हों और किसी में 10-12 भी हो सकती हैं, ठीक है, तो कुछ कह नहीं सकते। लेकिन यहाँ पर देखो कितना था, छः थी। तो अब उसके बाद ये छः की छः एक्सरसाइज में जितना भी कुछ सीखा है आपने, उनके लिए एक अलग से प्रश्नावली बनी होती है, विविध प्रश्नावली। वो क्या होती है, इन सभी में से कुछ क्वेश्चन कहीं से कुछ कहीं से लेकर वहाँ पर विविध प्रश्नावली में दिए गए होते हैं। अब ऐसा नहीं है कि हर प्रश्नावली से लिए गए होंगे, हो सकता है कि दो ही प्रश्नावली, कोई भी दो प्रश्नावली के क्वेश्चन दिखे यहाँ सारे, ठीक है, लेकिन जहाँ तक मेनली होता है कि अधिकतर क्वेश्चन सभी प्रश्नावलियों से मिलते हैं। तो इसलिए आपको क्या करना है, छः की छः प्रश्नावली आज रिवीजन कर लेनी है, आज कल परसों। मंडे को जब क्लास होगी अगली, तो तब जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो आप देखोगे तो आपको उस समय मज़ा आएगा कि हाँ ये तो सब वही क्वेश्चन है और ये देखो मुझे आता है या नहीं आता है। ये चीज़ें भी आप लोग वहाँ पर चेक कर सकते हो, आज ही से चेक कर सकते हो। अभी देखो विविध उदाहरण, ये भी विविध उदाहरण भी क्या है, वही चीज़ें हैं जो अभी तक पढ़े हैं। तो कितने हैं देखो, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, चार ये हैं, बाकी आगे होंगे। तो पहले हम अट्ठाईसवां देखते हैं। कह रहा है क्वेश्चन, क्या कह रहा है कि कैटरेक्ट एक शब्द दिया है, ये भी एक शब्द दिया है ट्रैक्ट, ठीक है। कह रहा है कि दोनों शब्दों के अक्षरों के समुच्चय बनाओ और क्या वो समान है, एक बराबर है या नहीं है। यानी इसका समुच्चय बनाएंगे हम, इसके जो भी ये शब्द हैं इन अक्षरों का, तो देखते हैं क्या बनेगा। देखो मैंने बना रखा है, इसका एक्स मान लिया उसे, तो इसमें मैंने सी लिया, फिर ए लिया, फिर टी लिया, फिर ए लेने वाला था, लेकिन आपको पता है कि जब समुच्चय बनाते हैं तो दो बार नहीं आता है कोई भी शब्द, तो एक बार आ चुका है ना ये, अब दोबारा नहीं आएगा। तो यहाँ पर अब दोबारा नहीं आएगा, इसलिए हमने इसको इसको नहीं लिखा, फिर आर लिखा ये, फिर ए दोबारा आ गया, फिर दोबारा नहीं लिखेंगे ना बार बार, फिर सी देखो दोबारा आ गया, एक बार लिख चुके हैं, टी भी दोबारा आ गया है, तो हम इत, सिर्फ इतने शब्दों को लिखेंगे जो रिपीट ना हो रहे हों, इन चारों को कॉमा करके लिख देंगे और एक करली ब्रैकेट यानी मझला कोष्टक के अंदर रख देंगे, तो वही क्या है आपका एक समुच्चय बन जाएगा जो इसके अक्षरों के, इसके शब्द, इस शब्द के अक्षरों से बन रहा होगा, ठीक है। ऐसे फिर ट्रैक्ट की बात आई तो इसको भी बनाया हमने, इसको हमने वाई मान लिया इसके लिए समुच्चय, ठीक है। और इसमें देखो पहले हमने टी लिखा, फिर आर, फिर ए, फिर सी, फिर दोबारा टी आ गया लास्ट वाला, तो दोबारा टी को हमने लिखा नहीं क्योंकि आपको पता है कि समुच्चय बनाते समय दोबारा कोई भी अक्षर नहीं आता है, ठीक है। तो अब जरा देखो इन दोनों को, एक्स और वाई को, क्या है दोनों सेम है। ध्यान रखना समुच्चयों में अवयव आगे पीछे हो सकते हैं, बस जितने हैं उतने ही होने चाहिए और वही होने चाहिए। सी यहाँ ये है, यहाँ पर ये है, ए यहाँ है, यहाँ है, टी यहाँ है, यहाँ है, आर यहाँ है, यहाँ है, यानी सारे अवयव सेम है। तो इसका मतलब एक्स और वाई क्या है, समान है, यानी बराबर है। तो यानी ये बराबर है या समान है, ये आपको दिखाना था। दिखाइए का मतलब आप करो और होना ही चाहिए वो चीज़, ठीक है। जहाँ पर कहेगा कि है या नहीं है पूछा होगा तो वहाँ पर आप चेक करोगे कि कर कर कि है या नहीं है, तो यहाँ पर तो था तो इसलिए प्रूव्ड लिख दिया हमने, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलेंगे, उनतीसवां। उनतीसवें क्वेश्चन में एक आपको ऐसे समुच्चय दिया है, कह रहा है इसके उपसमुच्चयों की सारणी बनाओ, जितने भी उपसमुच्चय इसके बनेंगे उन सबको लिखो, ठीक है। तो हमने क्या किया, हमको पता है कि उपसमुच्चयों की संख्या होती है दो की घात, जितने अवयव होते हैं, तीन अवयव हैं, तो दो गुणा दो गुणा दो कितना आएगा, आठ, यानी आठ इसके उपसमुच्चय होंगे। और उनको लिखते हैं फिर सबसे पहले हमने फाई लिख दिया जो कि रिक्त समुच्चय होता है, रिक्त यानी एक भी अवयव नहीं हो। उसके बाद एक अवयव लिया सिंगल सिंगल, माइनस एक ले लिया एक बार, एक बार जीरो ले लिया और एक बार एक ले लिया, तो तीन ये बन गए, एक ये चार बन गए। फिर उसका दो दो लिए, फर्स्ट सेकंड को लिया, सेकंड थर्ड को लिया, फर्स्ट और थर्ड को लिया, तो बने यहाँ पर सात बन गए। दो दो वाले भी जोड़े बन गए जितने बन सकते थे। अब तीन वाले जोड़े बनाएंगे, तीन वाला एक ही बनेगा ये। अब आप गिनो आप कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ, आठ इसके समुच्चय उपसमुच्चय बन गए हैं, यही इसका आंसर। तो आसान था, ठीक है। अब है जो सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, मोस्ट इम्पोर्टेंट, जो कि अभी तक किया नहीं है आपने कभी, तो इसको अभी देखते हैं। उदाहरण तीसवां, सिद्ध कीजिए। आपसे बोल रहा है कि जो ए यूनियन बी और ए इंटरसेक्शन बी दिया है, इसको हल करोगे, इसका अर्थ जो है वो ए बराबर बी होता है, ये दिखाओ कह रहा है, यानी ये चीज़ आपको दी है, ये सिद्ध करना है। कैसे करेंगे, थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है। देखो मैंने लिख दिया है, दिया है मैं, हमने ये चीज़ लिख दी है, समीकरण एक सिद्ध करना है, मैं ये चीज़ लिख दी है, ठीक है। और अब हल कर रहे हैं, तो अब क्या करेंगे, सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं ना, एक ये मेथड है, ध्यान रखना थोड़ी सी, कि ए अगर बी का उपसमुच्चय हो, ये उपसमुच्चय का चिन्ह होता है, और बी ए का उपसमुच्चय हो, तो इसका मतलब क्या है कि ए और बी बराबर होंगे। ठीक है, मतलब ए ए अगर बी, पहला वाले को समझो, पहले वाले को ये क्या कह रहा है, ए अगर बी का उपसमुच्चय हो तो इसका मतलब ए के सारे अवयव बी में हो, और बी अगर ए का उपसमुच्चय हो दूसरे वाले में तो बी के सारे अवयव ए में हो। और जब इसमें दस अवयव होंगे और यही दस इसमें होंगे तो फिर यही दस बी में थे तो यही दस ए में भी होंगे, तो इसका मतलब दोनों में बराबर अवयव है और वो भी सेम सेम है। ठीक है, इसका मतलब ये होता है, यानी आपको क्या दिखाना पड़ेगा, आपको एक बार क्या दिखाना पड़ेगा कि ए जो है बी का उपसमुच्चय है और एक बार बी ए का उपसमुच्चय है। फिर आप जब दोनों को देखोगे तो आपको लगेगा कि ये दोनों चीज़ें तभी संभव हैं जब ए और बी बराबर हों। अगर एक में भी ज़्यादा अवयव होंगे तो वो बी में वाला दूसरे में नहीं होगा। जैसे आपको मैं एक बार समझाता हूँ कि मान लो कि ए में दस अवयव थे और बी में ग्यारह, तो आपने जब कहा ए जो है वो बी का उपसमुच्चय है तो इसके दस अवयव इसके ग्यारह में कहीं ना कहीं होंगे। ठीक है, अब फिर आपको पता है बी में तो ग्यारह हैं और ए में दस हैं, तो बताओ बी ए का उपसमुच्चय होगा ये वाला जब, तो ये ग्यारह के ग्यारह इस ए में होने चाहिए, यानी यहाँ तो दस ही हैं, तो हो ही नहीं सकता ये चीज़। यानी आप जब यहाँ पर ग्यारह लोगे तो फिर गलत हो जाएगा, जब यहाँ भी दस ही लोगे तो फिर आपको पता चलेगा कि हाँ अब तो हो सकता है, और तभी हो सकता है जब ये दोनों बराबर हो। तो हम लोगों को सिर्फ ये दिखाना है एक बार ए बी का उपसमुच्चय है और एक बार बी ए का उपसमुच्चय है, उसके बाद दोनों समीकरणों को लेंगे तो हम लिख सकते हैं कि ए बराबर बी। ठीक है, तो यही काम हमने किया है। सबसे पहले हमने क्या किया, एक ए अवयव लिया जो एक क्या है, ए बिलोंग्स टू ए, मतलब ए हमारे पास ये वाला ए जो है, बड़ा वाला ए एक समुच्चय है जिसके अंदर ए एक अवयव है, तो एक अवयव जो है वो ए के अंदर है, ये कहना चाह रहा है इसका मतलब। फिर आपको पता है कि अगर ए के अंदर होगा वो अवयव तो ए यूनियन बी के अंदर भी होगा। आपको पता है कि ये होता है ए, और ए यूनियन बी क्या होता है आपको पता है, ये ए है और ये बी है, तो ए यूनियन बी का मतलब होता है ये पूरा हिस्सा, ए का भी बी का भी, ये सारा। अगर ए है जो स्मॉल ए, ये अगर यहाँ है तो यहाँ पर भी तो होगा ए के अंदर, यानी इस पूरे में भी होगा ए यूनियन बी के अंदर भी। तो इसलिए हम चाहें अगर हम कहेंगे ए ए के अंदर है तो ए ए यूनियन बी के अंदर भी होगा। ठीक है, फिर आपको पता है ए यूनियन बी जो है वो तो ए इंटरसेक्शन बी के बराबर है, तो ए यूनियन बी की जगह पर हम ए इंटरसेक्शन बी रख सकते हैं, समीकरण ए से रख दिया हमने यहाँ मान। ठीक है, अब बताओ ए इंटरसेक्शन बी के अंदर अगर ए है तो ये देखो ये ए, ये ए है, ये बी है, और ये बीच का हिस्सा जो है ये ए इंटरसेक्शन बी है। ठीक है, अब जो स्मॉल ए है वो अगर यहाँ है ए के अंदर ठीक है, ए के अंदर है, तो वो यहाँ पर भी तो होगा ना इस वाले कॉमन वाले हिस्से में, तो यानी ए इंटरसेक्शन बी में भी होगा वो। तो यानी हम इसको लिख सकते हैं कि अगर ए जो है वो ए इंटरसेक्शन बी के अंदर यहाँ पर अगर है तो ये वाला हिस्सा ए में भी आता है, ठीक है। कौन सा हिस्सा, अगर यहाँ ए इंटरसेक्शन बी इस वाले हिस्से में ये वाला ए बराबर ये जो है ए अगर यहाँ है तो ये ये वाला हिस्सा जो है ये ए के अंदर भी तो आ रहा है ना इसके अंदर, तो यानी ये ए पर भी होगा और बी पर भी होगा, क्योंकि बी में भी आ रहा है ये वाला हिस्सा। तो हम लिख सकते हैं कि ए जो है अगर ए इंटरसेक्शन बी के अंदर है तो ए बी के अंदर भी होगा। यानी अब इससे क्या चीज़ समझ में आई आपको कि शुरुआत में ए को हमने ए के अंदर लिया था और अब वो बी के अंदर भी है, यानी अगर ए के अवयव अगर बी के अंदर होंगे तो ए जो है वो बी का समुच्चय हो जाएगा, ठीक है, यही तो हुआ, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि बी जो है वो ए का उपसमुच्चय है। एक सेकेंड, ऐसा कहने का मतलब अगर ए के अवयव, ये ए का एक अवयव था और अगर ये बी के अंदर भी है, ठीक है, तो आप इसे कह सकते हो, हाँ, तो आप क्या कहोगे, देखो जो ये अवयव ए के अंदर था ये अगर बी के अंदर भी है तो बी जो है वो ए का उपसमुच्चय हो जाएगा, यानी बी ए का हो जाएगा, ए बी का नहीं होगा। तो बी ए का उपसमुच्चय हम लिख सकते हैं इन दोनों को देखते हुए, ठीक है। ऐसे हमने बी के लिए भी किया, दूसरे वाले के लिए उल्टा। अब हमने पहले यहाँ हमने ए लिया था ना एक अवयव जो ए के अंदर था, अब हम बी के अंदर अवयव लेके चलते हैं। तो हम क्या लेके लेके चले कि जो बी है वो बी के अंदर एक अवयव है, तो बी बी के अंदर है तो ये ए यूनियन बी के अंदर भी होगा, क्योंकि देखो ये अगर यहाँ पर अवयव है तो इस पूरे बी में को ए यूनियन बी कहते हैं, तो इसमें भी तो होगा। फिर इसकी जगह हम ये रख देंगे क्योंकि हमें पता है समीकरण एक में दिया गया है। फिर आपको पता है ए इंटरसेक्शन बी में अगर कोई अवयव है तो वो ए में भी होता है बी में भी होता है। अब बी में तो शुरू में दिया ही है तो ए के अंदर लिख लिया हमने। तो अगर बताओ बी जो है अगर एक अवयव बी के अंदर है और ये ए के अंदर भी आ जाए तो हम क्या कह सकते हैं कि जो ए है वो बी का उपसमुच्चय है, तो हम ए को बी का उपसमुच्चय लिख सकते हैं। फिर आप देखो यहाँ पर इसको समीकरण ए माना है, इसको बी, बी जो है ए का उपसमुच्चय है, ए बी का उपसमुच्चय है। ये कब संभव है, जब हम समीकरण ए और बी से हम कह देंगे कि ए बराबर जब बी होगा तभी ये संभव है, नहीं तो नहीं है। समझ में आ गया होगा ना, कहीं पर कोई कन्फ्यूजन होगा तो बता देना मुझे, मैं क्लियर कर दूंगा अगले वीडियो में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं अभी बत्तीसवां, आप देखो बत्तीसवां, तैंतीसवां और चौंतीसवां, तीन उदाहरण और हैं, आसान से हैं, मुझे नहीं लगता कि ये कितने कठिन हैं। कह रहा है एक हज़ार उपभोक्ताओं पर सर्वेक्षण किया, टोटल एक हज़ार है, यानी एक हज़ार क्या हो जाएगा टोटल। सात सौ बीस ए उत्पाद वाले हैं, यानी एन ए बराबर सात सौ बीस दिया है।
और 450 बी वाले हैं, तो एन बी बराबर 450 दिया है। दोनों उत्पादों को पसंद करने वालों की न्यूनतम संख्या दोनों के लिए निकालना है, यानी ए इंटरसेक्शन बी निकालना है दोनों वाले। और ये जो हज़ार दिया है ये क्या चीज़ होगी, फिर अब आप समझ सकते हो कि ए यूनियन बी वाली होगी, क्योंकि दो ही उत्पाद हैं बाजार में और जितने भी उपभोक्ता हैं वो कुछ ना कुछ तो पसंद करते होंगे। लिखना चाहिए था, लिखा नहीं है इसने, तो ये जो हज़ार दिया है ये ए यूनियन बी वाला होगा, कल पढ़ाया था वही चीज़ है। तो हल करते हैं फिर, ठीक है। बत्तीसवां मेरे ख्याल से इकतीसवां छूट गया क्वेश्चन, चलो पहले उसको ही देख लेते हैं बत्तीसवें को ही। तो ये हज़ार जो है यूनियन बी लिख लिया, ए वाले बी वाले ये वाले, तो आपको इसका सूत्र आता है तो ये लगाओगे और यहाँ मान रखोगे तीनों की जगह, ये ऐसा ही रहेगा, फिर ये इधर आ जाएगा और हज़ार इधर चले जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ आ गया और हज़ार यहाँ, हल किया तो हमने ग्यारह सौ सत्तर में से ग्यारह एक हज़ार घटाया तो एक सौ सत्तर आपका आंसर आ गया, ठीक है। उससे पहले एक क्वेश्चन और दिया गया, सिद्ध कीजिए कि ये लिखा है इकतीसवां उदाहरण। तो इसको हल करने के लिए आप देखो ऐसे कोई मेथड नहीं है, तो हम एक दो समुच्चय ले लेते हैं, एक समुच्चय ए ले लिया, एक बी ले लिया। ए के अंदर एक और दो अवयव हैं और बी के अंदर दो और तीन है। अब देखो यहाँ पर एक ये ए है, ये बी है, एक यहाँ पर ए इंटरसेक्शन बी भी है, तो हमने ए इंटरसेक्शन बी निकाला तो जो दोनों में कॉमन है, तो आपको दिख रहा है दो जो है वो दोनों में है, तो दो आ गया ए इंटरसेक्शन बी। अब आप ये तीनों चीज़ें निकालो और फिर देखो कैसे होता है। तो हमने पहले ये निकाला P A intersection B, P मतलब पावर सेट यानी घात समुच्चय बढ़ाया था आपको। घात समुच्चय क्या होता है, जो ए इंटरसेक्शन बी अंदर है ना, इसके सारे उपसमुच्चयों को एक समुच्चय के अंदर रख दो, उपसमुच्चयों को। अभी उपसमुच्चय निकाले थे हमने, दो की घात तीन आठ उपसमुच्चय निकाले थे ना, वही उस चीज़ को अगर एक और क्या बोलते हैं मजला कोष्टक के अंदर रख दोगे तो वो घात समुच्चय कहलाता है। और पी से दिखाते हैं, पी अगर किसी के आगे लगाया तो यानी सारे उसके जितने भी उपसमुच्चय हैं उन सभी को आपने एक जगह लिखना है। तो हम देखते हैं, हमने जब ए इंटरसेक्शन बी निकाला ये, तो इसमें जितने भी और कितने एक अवयव है ना, तो कितने उपसमुच्चय होंगे, दो की घात एक यानी दो होंगे इसमें। तो पहला क्या होगा, जीरो वाले को लिख लिया फाइव हर जगह होता है, फिर एक वाले को लिख लिया और बाहर से करली ब्रैकेट लगा दिया, ठीक है। ऐसे ए का निकाल रहे हैं तो यहाँ दो अवयव हैं, दो की घात दो यानी चार होने चाहिए। तो पहले फाइव लिखा जीरो वाला, फिर एक एक करके लिखा, ये सिंगल में एक लिखा, सिंगल में दो लिखा, फिर दो दो के जोड़े बनाए तो एक और दो, इतने ही बन सकते हैं, तो यानी एक दो तीन चार बन गए, ठीक है। ऐसे पी बी, बी का भी निकाला, ठीक है, घात समुच्चय ये दो अवयव हैं, दो की घात दो यानी चार आने चाहिए। पहले फाइव लिया, फिर सिंगल सिंगल लिए दो और तीन, फिर दो दो के जोड़े बनाए दो और तीन, अब दो से ज़्यादा बन नहीं सकते, तो ये बन गए सब। अब आपको पता है कि ये वाला हिस्सा हमने यहाँ निकाल चुके हैं, अब ये वाला हिस्सा निकालना है P A intersection P B. तो हमने P A intersection P B निकाला, यानी इन दोनों में जो भी कॉमन है, तो आपको दिख रहा होगा एक फाइव कॉमन दिख रहा है, और एक यहाँ दो कॉमन दिख रहा है जो दोनों में आ रहा है, बाकी कोई भी नहीं आ रहा। इन दोनों को एक और मजला में लिख दिया। अब देखो इसको और इसको देख रहे हो, क्या दोनों बराबर आ रहे हैं? बिल्कुल आ रहे हैं। तो समीकरण एक और दो को देखा तो जब ये और ये बराबर है तो यानी ये और ये भी बराबर होंगे, तो ये दोनों हमने बराबर लिख दिए और ये सिद्ध हो गया। यानी ऐसे क्वेश्चनों को उदाहरण लेके करना पड़ता है, बिना उदाहरण के नहीं हो सकते। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर ये कर लिया था तैंतीसवां, कह रहा है कि ये वाला सही दिया है, कह रहा है कुल कारें पाँच सौ हैं, N A union B, A car वाले चार सौ लोग हैं पसंद करते हैं जो ए वाली कार को, बी वाली कार को दो सौ लोग करते हैं और दोनों को पचास लोग करते हैं, तो इंटरसेक्शन बी लिख लिया। कह रहा है क्या ये आंकड़े सही हैं? अब पाँच सौ कार कह रहा है तो यानी ए यूनियन बी होगा, आपको ऊपर दिया हुआ है। यानी ये चीज़ क्या है, कहना चाहिए था इसने कि हर किसी को कोई ना कोई कार पसंद है, लेकिन नहीं कहा है, तो आप मान के चलोगे कि हाँ ये ए यूनियन बी दिया गया है। आपसे कह रहा है क्या ये सही है आंकड़े? ध्यान देना यहाँ ये पचास है, पुरानी बुक में ये पाँच सौ लिखा गया था, दिखा देता हूँ आपको। ये देखो पाँच सौ लोगों को ए और बी दोनों तरफ की, तो ये पचास वाला है, यहाँ पे गलत छपा था उसमें, ठीक है। ये देखो नीचे तो पचास ही लिखा है ना सॉल्व करते वक्त, तो उसमें गलत छपा था। तो आप लोगों को क्या ध्यान रखना है कि जो ये आ, मतलब नई बुक में अगर पाँच सौ होगा तो सही कर लेना, नई बुक में वैसे जहाँ तक मेरे ख्याल से पचास ही होगा, तो और पेपर में कभी गलत नहीं आएगा ऐसे, ठीक है। हमने वही सूत्र लगाया फिर एन ए यूनियन बी बराबर N A N plus N B, तीनों का चारों का मान रख दिया। हल किया तो इस साइड आ रहा है पाँच सौ, इस साइड पाँच सौ पचास। आप जानते हो कुल पाँच सौ एक आ रहे हैं और ये करने पर पाँच सौ पचास आ रहा है, यानी ये चीज़ गलत है, बराबर नहीं आ रहा है ना, सूत्र गलत दिखा दे रहा है, तो यानी ये आंकड़े जो हैं वो गलत दिए गए हैं जो ऊपर पे दिए गए हैं। ये चेक करना था हमें, आसान सा है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है फुटबॉल, फुटबॉल वाले, वॉलीबॉल वाले और क्रिकेट वाले लोग हैं, ठीक है। तो फुटबॉल वालों को अड़तीस लोगों को पसंद है, एफ से दिखाएंगे, वॉलीबॉल बी से होता है तो पंद्रह लोगों को, क्रिकेट सी से तो इसलिए बीस। और जो तीनों को पसंद, तीनों जो कुल हैं, कुल खिला कितने लोग हैं, अट्ठावन लोग हैं, और जो तीनों को पसंद है वो तीन लोग हैं। अब आपसे पूछ रहा है कि कितने लोगों को तीन में से दो खेलों के लिए पदक मिले हैं। पदक वाला क्वेश्चन है, एक बार ज़रा देख ही लेते हैं। ये रहा, एक महाविद्यालय में फुटबॉल के लिए अड़तीस पदक मिले हैं, यानी फुटबॉल वाले अड़तीस हो गए, ठीक है। बास्केटबॉल वाले पंद्रह हो गए, बास्केटबॉल, क्रिकेट वाले बीस हो गए। आपसे कह रहा है कुल पदक कितने हैं, अट्ठावन, अट्ठावन लोगों को मिले हैं, यानी तीनों का यूनियन, यूनियन को ही कहते हैं ना हम लोग, यानी football union, volleyball union, cricket, ये है कितना, अट्ठावन लोगों को। और केवल तीन लोगों को तीनों खेलों में मिला है, यानी तीनों में मिला है तो इंटरसेक्शन तीनों का, फुटबॉल, वॉलीबॉल और क्रिकेट का, ये तीन हो गया। अब आपसे कह रहा है कितने लोगों को तीन में से ठीक ठीक दो खेलों में पदक मिले हैं कह रहा है। तो आपको पता है कि पहले क्या है, एक फुटबॉल है, बास्केटबॉल है और क्रिकेट है, ठीक है, तीन खेल हैं। अब इनमें से दो दो वाले आपको निकालने हैं, यानी आप कह सकते हो कि फुटबॉल और वॉलीबॉल वाले एक ही हो गया, प्लस हो सकता है दो वाले खेलों में तो वॉलीबॉल और क्रिकेट भी हो सकता है, और दो वाले में फुटबॉल और क्रिकेट भी हो सकता है, पहला दूसरा, दूसरा तीसरा, तीसरा पहला तीसरा। तो ये तीनों का ये कितना आएगा ये आपको निकालना है, क्योंकि तीन में से दो खेलों को जो, जो जिन दो दो खेलों में मिला है, तो इसमें तीन वाला सूत्र लगेगा, ठीक है, ये लिख दिया हमने, तीन वाला सूत्र लगेगा, ये रहा तीन वाला सूत्र, एक जगह लिखाया था ना मैंने, कहा था कभी कभी जरूरत पड़ेगी। ये एफ बी एफ बी ये तीनों एक सिंगल सिंगल, फिर माइनस करके दो दो के इंटरसेक्शन माइनस, फिर प्लस करके तीनों का इंटरसेक्शन। सबकी जगह मान रखा जो दिए थे, तीन की जगह नहीं रख पाएंगे ये तीन, इन तीनों को माइनस वाले हैं तो इधर साइड ले आए, और जो हाँ इधर साइड ले आए, और जो अट्ठावन था इसको इधर साइड ले आए, तो तीनों इधर आ गए, और देखो अट्ठावन इधर आ गया, हल किया तो अठारह आया, यानी दो खेल वाले जितने भी ये लोग हैं अठारह लोग, अठारह पदक हैं जो इनको मिले होंगे, ठीक है, भाई इतना सा था। अब अध्याय एक पर विविध प्रश्नावली कल मतलब मंगल सोमवार को शुरू होगी, मंडे को, तो तब तक पूरा रिवाइज करके रखना, देखना कि कितने क्वेश्चन आपको आते हैं नहीं आते हैं आने वाले टाइम में। बाकी इन क्वेश्चनों को जितनी बार हो सके उतनी बार समझो, वीडियो तो आप कितनी बार भी देख सकते हो, जब ना आए दोबारा वीडियो चला लो उस नंबर की और फिर उसे देखकर अच्छे से समझो, तभी पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।